So Canada immigration minister ने काफ़ी मेजर स्टेप्स लिए हैं जो डायरेक्टली इम्पैक्ट करेंगे International Students को, चाहे आप Canada आने वाले हो या फिर Canada आप आ चुके हो। सो ये न्यूज़ उन सभी स्टूडेंट्स को इम्पैक्ट करने वाली है। सो हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ एंड बात करते हैं ये क्या न्यूज़ है और किस तरीके से ये आप सबको इम्पैक्ट करेगी। Hello all, welcome to our channel Sachin Talks Canada. So आज की न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की न्यूज़ डायरेक्टली इम्पैक्ट करती है International Students को। सो आज की वीडियो को एंड तक देखें। अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। सो जो सबसे पहली न्यूज़ आई है वो ये है कि जो number of study permit issue होंगे 2024 में, उनका काउंट काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस कर दिया गया है। सो 2024 में ऑलमोस्ट थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड ही study permit इशू होंगे,
जिनका परसेंटेज 35% कम है फ्रॉम कंपेयरिंग टू 2023।
यस, सो सिर्फ ये नंबर ऑफ study permit कमी नहीं करे हैं, उसके साथ साथ भी और स्टेप्स लिए हैं। वो ये हैं कि जैसा कि आप सबको पता होगा कि International Students की जो फर्स्ट चॉइस होती थी वो ये होती थी कि वो उन्हें ओंटारियो में जाना है या फिर आपका ब्रिटिश कोलंबिया जाना है। सो बट अब ऐसा नहीं हो पाएगा क्योंकि कैनेडियन गवर्नमेंट का अब ये कहना है कि वो study permit जो इश्यूज़ करेगी वो इस बेस पे इशू करेगी कि प्रोविंस उतने सारे International Students को हैंडल कर सकती है, उन्हें हाउसिंग प्रोवाइड करवा सकती है या फिर उन्हें जॉब्स दे सकती है। सो, जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्टेड प्रोविंस है वो होगा ओंटारियो। ओंटारियो में ऑलमोस्ट 50% कम study permit इशू होंगे। सो, अगर आप ओंटारियो में आना चाहते हो so reconsider your decision and explore other provinces, because other province में आपके study permit अप्रूव होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो इसके साथ साथ सिर्फ ये कैनेडियन गवर्नमेंट का फैसला नहीं होगा कि उन्हें कितने study permit इशू करने हैं किसी प्रोविंस में, ये डिपेंड करेगा प्रोविंस के ऊपर एंड वहाँ पे जो जुरिडिक्शंस हैं उनके ऊपर। सो, पहले जैसा कि आप सब लोग जब study permit अप्लाई करते थे उस टाइम आपको आपकी जो जितनी भी मार्कशीट्स होती थी एंड जो भी कॉलेज का लेटर होता था उससे आपको study permit इशू हो जाता था। बट अब इसके साथ आपको एक लेटर और चाहिए, वो है प्रोविंस से। अब हम बढ़ते हैं अपनी सेकंड न्यूज़ की तरफ। वो न्यूज़ ये है कि जो स्टूडेंट्स आ रहे हैं Canada में उन सबको अब post graduation work permit issue नहीं होगा। सो, ये किन स्टूडेंट्स को इशू नहीं होगा? ये उन स्टूडेंट्स को इशू नहीं होगा जो प्राइवेट कॉलेजेस में यहाँ पे एडमिशन ले रहे हैं, लाइक किसी वो डिप्लोमा के लिए ले रहे हैं या फिर किसी सर्टिफिकेट में वो एडमिशन ले रहे हैं।
सो, जैसा कि आप सबको पता होगा कि Canada में भी ऐसे छोटे छोटे कॉलेजेस खुल चुके हैं लाइक थ्री रूम्स फोर रूम्स के कॉलेजेस जो फीस तो पूरी लेते हैं बट International Students को ना ही वो कोई जॉब देते हैं ना ही उन्हें कोई और किसी टाइप की असिस्टेंस प्रोवाइड करवाते हैं। सो, इस सिचुएशन को टैकल करने के लिए गवर्नमेंट ने अब कहा है कि जो स्टूडेंट्स इन प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन लेंगे लाइक अगर आप किसी सर्टिफिकेट डिप्लोमा वगैरह में एडमिशन ले रहे हो तो आप सबको post graduation work permit issue नहीं होगा। बट अगर आप किसी डिग्री के लिए आ रहे हो या किसी आप स्पेसिफिक ट्रेड के लिए आ रहे हो लाइक आप नर्सिंग के लिए आ रहे हो या फिर आप जो कंस्ट्रक्शन वर्कर हैं उस टाइप की किसी प्रोफेशनल ट्रेड के लिए आ रहे हो सो आप सबको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप सबको वर्क परमिट इशू हो जाएगा। सो ये ओनली इम्पैक्ट करेगा जो ट्वेल्थ के बाद स्टूडेंट्स सिर्फ डिप्लोमा या सर्टिफिकेट्स के लिए आते हैं। तो अब आप क्या कर सकते हो, आप जो यहाँ के पब्लिक कॉलेजेस हैं आप उनमें एडमिशन ले सकते हो, क्योंकि अगर आप पब्लिक कॉलेजेस में आ रहे हो तो आपको कोई टेंशन नहीं है, आपको चाहे आप कोई भी कोर्स में एडमिशन ले रहे हो आपको आपका वर्क परमिट मिल जाएगा। सो ये डिसीज़न एज़ पर अस अच्छा डिसीज़न है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि जो आप यहाँ पे न्यूज़ देख रहे होगे कि काफ़ी रिवर्स इमिग्रेशन हो रही है, स्टूडेंट्स परेशान हो रहे हैं क्योंकि जॉब्स नहीं है, हाउसिंग काफ़ी ज़्यादा महंगी हो चुकी है। सो इससे आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा होगा जो स्टूडेंट्स आ चुके हैं या जो स्टूडेंट्स आने वाले हैं, क्योंकि आपके चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहेंगे कि जैसे आपकी स्टडी कंप्लीट होगी आपको एक प्रॉपर जॉब मिल जाएगी एंड आपकी लाइफ यहाँ पे सेटल हो सकती है। सो जो अब नेक्स्ट न्यूज़ है वो है स्पाउस ओपन वर्क परमिट से रिलेटेड। जैसा कि आप सबको पता होगा कि अगर आपने Canada में एडमिशन लिया है किसी भी डिप्लोमा डिग्री में, तब उसके बेसिस पे आपके spouse spousal open work permit के लिए अप्लाई कर सकते थे एंड आपके स्पाउस Canada आके वर्क कर सकते थे एंड उसके बेसिस पे एक एक्सप्रेस एंट्री में अपनी प्रोफाइल लगा सकते थे एंड पीआर लेके फाइनली सिटीजनशिप ले सकते थे। बट अब ऐसा नहीं हो पाएगा अगर आप अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए आ रहे हो, डिप्लोमा के लिए आ रहे हो, सर्टिफिकेट के लिए आ रहे हो, सो इन केसेस पे spouse open work permit issue नहीं होगा। अगर आप किसी मास्टर्स के लिए आ रहे हो, डॉक्टरेट के लिए आ रहे हो, इस केसेस में spouse open work permit issue हो जाएगा। सो, जैसे हमारे इंडिया से या नियर बाय कंट्री से जो मेजर स्टूडेंट्स आते थे वो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए आते थे या फिर आपका किसी डिप्लोमा के लिए आते थे, उन केसेस में spousal open work permit issue नहीं होगा। सो रिकंसीडर अगर आप भी इस सिचुएशन में हो एंड अपने स्पाउस को Canada में बुलाना चाहते हो।
राइट।
सो 2025 में कितने वर्क परमिट्स इशू होंगे या study permit इशू होंगे उनका काउंट अभी नहीं आया है, क्योंकि 2024 के एंड में गवर्नमेंट दोबारा रीअसेस करेगी कि जो ये डिसीजन है किस तरीके से इम्पैक्ट कर रहे हैं Canada को, एंड उसके बेसिस पे वो अपने नंबर्स दोबारा रिलीज़ करेगी। सो, जो स्टूडेंट्स सितंबर 2024 इनटेक में आ रहे हैं या उसके बाद आएंगे, सिर्फ वही स्टूडेंट्स इनएलिजिबल हैं पोस्ट ग्रेजुएशन work permit के लिए अगर आप प्राइवेट कॉलेजेस में आ रहे हो। अगर जो स्टूडेंट्स उससे पहले आ चुके हैं उन सभी स्टूडेंट्स को post graduation work permit issue होगा। सो, ये थी पूरी आज की न्यूज़। अगर आपका कोई और डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। So now it's right time that आप अपनी रिसर्च करो प्रॉपर। सिर्फ जो एजेंट्स आपकी कंट्रीज़ में हैं उन एजेंट्स पे बिलीव ना करके कोई किसी भी कोर्स में एडमिशन लेने से पहले आप दोबारा रिसर्च करो एंड ओनली then आप एडमिशन लो।
सो आई थिंक ये काफ़ी लाइक हमें लगता है कि ये डिसीजन आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव है, बिकॉज ये सही समय है कि आप अपनी रिसर्च फुल करो एंड अपने एक स्किल को डेवलप करके आओ अपनी कंट्री में, सो दैट आपको यहाँ आने के बाद अपने आप के ऊपर ज़्यादा काम ना करना पड़े और आपको एक करियर पाथ डिफाइन हो आपके लिए और आप सीधे उसके अंदर एंट्री ले लो।
यस, सो इससे आप सबका भी स्ट्रगल कम होगा एंड जो स्टूडेंट्स यहाँ पे पहले से स्ट्रगल कर रहे हैं उनको भी वी होप की जॉब्स मिलेंगी। एंड और जो यहाँ पे अभी हाउसिंग क्राइसिस चल रहा है, रेंटल मार्केट्स इतनी ज़्यादा हाई चल रही हैं, वो सब भी एक प्रॉपर लेवल में आ जाएगी।
राइट।
सो, अगर आपका और कोई डाउट है इस न्यूज़ से रिलेटेड तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। So please take care and हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।